आज मैं आपके लिए पाँच सबसे हेल्दी बीजों की एक रेसिपी लेकर आई हूँ और इन बीजों को पूरी दुनिया में Super Seeds के नाम से जाना जाता है, यानी कि ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं और इससे जो हम डिश तैयार करेंगे उसे आप एक से डेढ़ महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक ट्रे ले ली है और इसके ऊपर हम इस तरीके से फॉयल पेपर लगा देंगे। जैसे मैंने यहाँ पर ट्रे ली है, आपके घर में कोई भी प्लेट हो या थाली हो उस पर भी आप बिल्कुल इसी तरीके से फॉयल पेपर लगा दीजिए। और अब इसे घी से हल्का सा ग्रीस कर देंगे और साथ ही बेलन को भी ग्रीस करके रख लेंगे। और ये तो हमने कर ली पहले से तैयारी। और अब मैंने यहाँ पर ये Super Seeds ले लिए हैं। ये हैं 25 ग्राम sunflower seeds यानी कि सूरजमुखी के बीज, 25 ग्राम pumpkin seeds यानी कि कद्दू के बीज। ये हमने लिए हैं 25 ग्राम सफ़ेद तिल, ये तो हम सबके घर में होते ही हैं। साथ ही लिए हैं 25 ग्राम Chia seeds. ये आपको किसी भी ग्रॉसरी शॉप से आसानी से मिल जाते हैं, लेकिन अगर आपको ये नहीं मिलते हैं तो आप इसकी जगह पर खरबूजे या फिर तरबूज के बीज भी ले सकते हैं। और 25 ग्राम ही हमने यहाँ पर flaxseeds यानी कि अलसी के बीज लिए हैं। और अब मैंने यहाँ पर 150 ग्राम गुड़ ले लिया है। गुड़ को हम मोटर पेसल में इस तरीके से डालेंगे और ऊपर से हल्का सा कूट लेंगे, या फिर आप इन्हें कपड़े में रख करके भी कूट सकते हैं। गुड़ को आप कूट कर ही यूज़ करें ताकि ये छोटे पार्ट्स में हो जाता है, तो जब आप इसे गर्म करेंगे तो ये बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगा और साथ ही जल्दी और इवनली पकता है, तो इसलिए आप इसे कूट ज़रूर लें। अगर कप से नापेंगे तो तकरीबन तीन चौथाई कप गुड़ हमने लिया है। अब गैस पर एक पैन चढ़ा देंगे और इसमें हम ये सारे बीज डाल देंगे। ये जो सभी बीज हैं ये न्यूट्रिएंट्स के पावर हाउस हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। लो फ्लेम पर हम इन्हें लगातार चलाते हुए इस तरीके से भून लेंगे। हर एक बीज में अपनी ही कुछ क्वालिटीज़ हैं, जैसे कि Chia seeds जो हैं वो एंटी एजिंग हैं, वेट लॉस में हेल्प करता है, साथ ही आपके हार्ट और आपके गट हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। pumpkin seeds यानी जो कद्दू के बीज हैं वो न्यूट्रिएंट्स का पावर हाउस बोलते हैं, हेल्दी फैट्स उसमें पाए जाते हैं, साथ ही ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल में करते हैं। sunflower seeds हमारे हार्ट और हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। Sesame seeds बोन्स, स्किन और आईसाइट्स के लिए बहुत अच्छे होते हैं। flaxseeds यानी अलसी के बीज को तो सुपर फूड में गिना जाता है, साथ ही ये कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कंट्रोल में करते हैं। ये तकरीबन तीन से चार मिनट हो चुके हैं, हमने इन्हें लो फ्लेम पर हल्का सा भून लिया है। इसमें चट चट की आवाज़ भी आने लग गई है, तो समझ लीजिए कि ये बिल्कुल भुन करके तैयार हो गए हैं। तो अब हम इसे इस प्लेट में निकाल लेंगे और अब इसी पैन में हम ये गुड़ भी डाल देंगे और गुड़ को भी लो फ्लेम पर हम हल्का इस तरीके से चलाते हुए मेल्ट होने देंगे, यानी इसे थोड़ा सा पका लेंगे। बस आप ध्यान रखें गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है आपको। इसमें एक छोटी चम्मच देसी घी डाल देंगे ताकि इसमें बढ़िया सी ग्लेज और बढ़िया सी शाइन आ जाएगी और इसे भी मिक्स कर लेंगे। और तकरीबन छः से सात मिनट हो चुके हैं मुझे लगातार इसे चलाते हुए लो फ्लेम पर। तो मैं इसे इस कटोरी में डालकर चेक कर लूँगी। यहाँ पर मैंने कटोरी में सादा पानी ले लिया है, इसमें गुड़ का ये थोड़ा सा मिक्सचर इस तरीके से डालूंगी और इसे चेक करती हूँ। इस तरीके से अगर आप इसे मैश कर रहे हैं तो एकदम सॉफ्ट गोली की तरह बन गई है।
यानी कि अभी जो गुड़ है वो पूरी तरह अभी तैयार नहीं हुआ है। तीन से चार मिनट के लिए गुड़ को लो फ्लेम पर और पका लेंगे या फिर आप इसे तब तक पकाएँ जब तक कि गुड़ टूटने ना लग जाए। तो तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए मैंने इसे और पका लिया है। टोटल मैंने इस गुड़ को अभी तक दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाया है। और जब मैं इसे चेक करूँगी तो पहले मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी ताकि हमारा गुड़ जो है उधर चेक करने में जल्दी से जल ना जाए। और अब इसमें से थोड़ा सा गुड़ का मिक्सचर इस कटोरी में डालूंगी और इसे थोड़ा सा पहले ठंडा होने देंगे और उसके बाद इसे चेक करते हैं। ये देखिए आवाज़ आ रही है ना। जब ये गुड़ इस तरीके से टूटने लग जाए तो समझ लीजिए कि गुड़ हमारा तैयार हो चुका है। तो बस इससे ज़्यादा आप इसे बिल्कुल ना पकाएं। अब इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच से भी आधा यानी वन एट्थ टी स्पून आप इसमें baking soda या फिर खाने वाला सोडा डाल दीजिए और इसे तुरंत ही इस तरीके से चला लेंगे। ऐसा करने से गुड़ हल्का सा फ्लफी हो जाता है और जब आप इसे गजक या Chikki बनाएंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरी बनती है। ये देखिए हमने इसे चला लिया है। अब इसमें फ्लेवर के लिए एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल दूंगी, साथ ही भुने हुए सारे बीज डाल देंगे और इसमें दो से तीन ड्रॉप्स केवड़ा एसेंस डाल देंगे। केवड़ा एसेंस डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, पर घर पर Chikki बनाने या गजक बनाने का यही फ़ायदा होता है कि आपको जो पसंद हो आप इसमें वो डाल सकते हैं। इसे अब हम तुरंत ही मिक्स कर लेंगे और इस समय आपको काम बहुत जल्दी करना है, यानी आपको अपने हाथ जो है फटाफट चलाने हैं क्योंकि जो Chikki है वो बहुत जल्दी सेट होने लग जाती है। और बस अब हम ये सारा मिक्सचर इस ट्रे में डाल देंगे जिसे हमने ग्रीस करके रखा था और तुरंत ही इसे स्पैचुला से बिल्कुल इस तरीके से फैला लेंगे। बस फटाफट करना है वरना ये बहुत जल्दी सेट हो जाएगी और वैसे की वैसी रह जाएगी जैसी आपने इसको डाला है। और इसे कटोरी से इस तरीके से जल्दी से इवन कर देंगे और इसके ऊपर हम डाल देंगे थोड़े से खरबूजे के बीज और थोड़े से पिस्ता गार्निश के लिए। वैसे इसमें से अब थोड़े से पिस्ता अच्छे से सेट नहीं हो पाएंगे क्योंकि जो गजक है वो ऑलमोस्ट सेट हो चुकी है। अब मैं इसे इस ट्रे में से निकाल लूँगी और जो किनारे इसके हल्के से मोटे रह गए हैं हम उसे बेलन से इस तरीके से बेल करके बिल्कुल इवन कर देंगे। ये देखिए हमने इसे इवन कर लिया है और अभी ही हम इसके ऊपर इस तरीके से कट के मार्क लगा देंगे क्योंकि सेट होने के बाद ये इवनली ये अच्छे से नहीं कट पाएगी। ये देखिए मैंने इसे डाल दिया है और अगर आपको लगे कि गजक आपकी सेट हो चुकी है और लेकिन इसमें कट के मार्क्स नहीं आए हैं या नहीं कट रही है तो आप चाकू रख करके इस तरीके से बेलन से ऊपर से हल्का सा इसे ठोक दीजिए तो ये इवनली पीसेस कट जाएंगे। देखिए सिर्फ दो से तीन मिनट ही हुए हैं, जो Chikki है हमारी अच्छे से सेट हो चुकी है और ये मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए इसकी आवाज़ से ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो गजक है वो कितनी परफेक्ट बनी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी, सर्दियों की सौगात है समझ लीजिए। इसे सर्दियों का नायाब तोहफ़ा भी कह सकते हैं आप। और इसे बना करके आप एक से डेढ़ महीने तक किसी भी एयर टाइट जार में स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है, ये बहुत टेस्टी है। लग रही है ना एकदम मस्त, बहुत टेस्टी है फ्रेंड्स और बहुत ही हेल्दी है। इस तरीके से गजक आप बना करके रख लीजिए और जब भी खाने के बाद मीठा खाने का दिल हो तब आप इसे ज़रूर ट्राई करें।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आज की मेरी रेसिपी आपको पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आपके अपने चैनल Rita Arora recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। और ये जो Gajak के बाद हमारे गंदे बर्तन रह जाते हैं, इसको साफ़ करने के लिए हम इसमें पानी डाल देंगे। इसे भी लो फ्लेम पर हम रख देंगे और लो फ्लेम पर जैसे जैसे पानी गर्म होगा, गुड़ वाला जो मिक्सचर है इसमें पूरी तरह से मेल्ट हो जाएगा, यानी जिस भी बर्तन में आप ये Gajak बनाएंगे वो पूरी तरह से एकदम साफ़ हो जाएगा। वैसे कोशिश करें कि आप इसे नॉन स्टिक बर्तन में बनाएं तो ये कम चिपकेगा, लेकिन अगर आप किसी भी स्टील के या किसी भी बर्तन में बना रहे हैं तो इस, तो इसके अंदर अगर आप गर्म पानी डाल करके इस तरीके से बस गर्म करने रख दीजिए, सारा जो गुड़ है वो मेल्ट होकर के पानी में आ जाएगा और आपका बर्तन एकदम साफ़ हो जाएगा।